सो हे गाइज, अगर आप घर से बैठकर बिना किसी इन्वेस्टमेंट के data entry job करना चाहते हैं, वो भी एक ऐसे प्लेटफॉर्म पर जो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जेन्युइन तरीके से अर्निंग कराए, तो ये वीडियो आपके लिए रहने वाली है। इस वीडियो में मैंने आपको बताया आप किस तरीके से अपने लैपटॉप और इंटरनेट कनेक्शन की मदद से यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर जेन्युइन तरीके से वर्क करके डेली के यहाँ पर तीन से चार हज़ार रुपये अर्न कर सकते हैं, वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के। अब यहाँ पर मैं सबसे पहले बात करता हूँ इस प्लेटफॉर्म के बारे में। सो गाइज, यहाँ पर आप सभी को इस प्लेटफॉर्म के बारे में बहुत से लोगों को पता तो होगा, लेकिन यहाँ पर काम करने का तरीका अभी तक यूट्यूब पर किसी ने भी नहीं बताया है किस तरीके से यहाँ पर आप काम कर सकते हैं, साथ में अर्निंग प्रोसेस आपका यहाँ पर कैसे रहेगा वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और यहाँ पर आपको किस तरीके से काम लेना है, क्लाइंट अपने कैसे बनाने हैं, सारी चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। बस आपका एक काम है कि वीडियो को आपको अच्छे से एंड तक देखना है, क्योंकि यहाँ पर मैं आज आपको फुल प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। पेमेंट से लेकर यहाँ पर आपको विड्रॉ कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, आप अपनी पोर्टफोलियो यहाँ पर कैसे बनाएंगे, जो कि बहुत कम ही लोग यहाँ पर आपको बताते हैं अच्छे से और आपके समझ में भी वो अच्छे से आता है। ठीक है, तो इस वीडियो में आज हम सारी चीज़ क्लियर करेंगे इस वेबसाइट के बारे में, जेन्युइन है या नहीं है, उसके साथ काम किस तरीके से आपका यहाँ पर data entry का रहेगा, data entry होता कैसे है, आप यहाँ पर किस तरीके से हेल्प ले सकते हैं ए आई की, तो सब कुछ हम यहाँ पर आज क्लियर करने वाले हैं। तो आपको बस एक काम और करना है कि जो भी चैनल पर नए आए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर से लाइक कर देना। मैं आपके लिए ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड नई नई वीडियोस इस चैनल पर लेकर आता हूं, तो बेल आइकन नोटिफिकेशन पे क्लिक करना मत भूलना। तो अभी मैं बिना किसी देरी के आपको लेकर चलता हूं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर, जहां पर हम सारी चीजें यहां पर आप समझने वाले हैं। तो without any further ado let's begin. So guys, जैसे कि भी आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। इसका लिंक मैं अपने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहां से जाकर आप इजीली चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे आप सीधा पहुंचेंगे फाइवर के करियर पेज पर, जहां पर मैं अब आपको बताऊंगा data entry से रिलेटेड वो सारी चीज़ें जिसमें आप घर से बैठकर अच्छे से काम करके यहाँ पर बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। तो लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाता है, जहां पर आप देख सकते हैं data entry का वर्क आपके यहाँ पर रहेगा, जहां पर आप डाटा टाइपिंग कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट वर्क कर सकते हैं। और यहाँ पर आपके जैसे बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ से एक एक घंटे के यहाँ पर सत्रह सौ रुपये ले रहे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी ये चार्जेस हैं इस data entry के काम करने के, यहाँ तक कि आठ आठ हज़ार रुपये ये एक एक काम करने के भी ये लोग लेते हैं। इन्होंने यहाँ पर आठ हज़ार रुपये से बाईस काम यहाँ पर जो है बाईस ऐसे data entry work करके दिए हैं लोगों को, जहाँ पर इनकी एक data entry का प्राइस है आठ हज़ार आठ सौ तेरह रुपये। तो इसी तरीके से आप भी बहुत अच्छी यहाँ पर जॉब कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर पॉइंट नाइन की इनकी रेटिंग है, जहाँ पर वन के से प्लस यहाँ पर इन्होंने data entry का काम किया है, जिसके इन्होंने चार हज़ार रुपये तक लिए हैं एक एक काम करने के। तो पैसे की कोई भी कमी नहीं है। अब यहाँ पर मैं आपको वो प्रोसेस बताऊंगा किस तरीके से आप यहाँ पर data entry का अपना खुद का काम स्टार्ट कर सकते हैं और कैसे यहाँ पर आप डेली बेसिस पर अर्निंग कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस वेबसाइट पर अपनी एक प्रोफाइल बनाएंगे, बहुत अच्छे तरीके से बनाएंगे ताकि आपके पास काम आए। और मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा किस तरीके से आपके पास यहाँ पर काम आएगा, आपको किस तरीके से इसमें अप्लाई करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, फुल ट्यूटोरियल आपको आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखना। ठीक है, और यहाँ पर अब आपका जो सबसे पहला काम रहेगा वो ये रहेगा कि आपको इसमें सबसे पहले साइन इन करना है। तो रजिस्टर करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली साइन इन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप इसको सीधा गूगल से यहाँ पर जो है इसको साइन अप कर लेना। तो यहाँ पर मैं सिंपली इस पर क्लिक कर देता हूँ कुछ इस तरीके से और मैं इसको लॉग इन कर लूँगा। लॉगिन करने के बाद मैं आपको अगला नेक्स्ट इंटरफेस दिखाता हूँ, कुछ ऐसा आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम सेलेक्ट करना है, तो बढ़िया सा यूज़र नेम यहाँ पर आपको रख लेना है। तो मैं यहाँ पर अपने नेम से ही रखूँगा अक्षय, और यहाँ पर S I N G S Singh, इस तरीके से। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ऑलरेडी किसी के पास है ये वाला नाम, तो मैं इस पर स्पेस दे के देखता हूँ तो ये नहीं हो रहा है यहाँ पर। तो मैं इसमें अंडरस्कोर एक बार लगा के चेकआउट कर लेता हूँ। तो अंडरस्कोर लगाता हूँ तो यहाँ पर भी नहीं है, तो एक अंडरस्कोर और लगा देंगे हम यहाँ पर, शायद हो जाए। अब यहाँ पर एक हम नंबर ले लेते हैं एट, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो है इस तरीके से यूज़र नेम बन चुका है। अब मैं इसको क्या करूँगा, सिंपली क्रिएट my account पर क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पर जो मेरा अकाउंट है ना वो क्रिएट हो चुका है। ठीक है, इसी तरीके से आपको भी करना है। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, आप यहाँ पर मेरा नाम भी देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपसे पूछ रहा है बाइंग फ्रीलांसिंग सर्विस और सेलिंग फ्रीलांसिंग सर्विस। तो यहाँ पर हमारा काम है सेल करना, यानी कि हम अपने काम को यहाँ पर सेल कर रहे हैं, बाई नहीं कर रहे। तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं I do like to offer my service, तो यहाँ पर हम सर्विस प्रोवाइड करा रहे हैं लोगों को। तो सिंपली इस पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। इतना करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं चार ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जहाँ पर ये पूछ रहा है what type of freelancer are you. तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सिंपली सोलो फ्रीलांसर पर क्लिक करके इसको नेक्स्ट पर क्लिक कर दूंगा। और मैंने इस काम को अभी अभी जस्ट स्टार्ट किया है, या फिर फ्रीलांसिंग ऑनलाइन सर्विसेज आप यहाँ पर देंगे तो इनमें से आप कोई भी सिलेक्ट कर लेना। तो मैं यहाँ पर इसको फर्स्ट वाले पे सिलेक्ट करूँगा, I am just getting started, और इसको फिनिश पर क्लिक कर दूंगा। ठीक है, इतना करने के बाद आपको कंप्लीट your seller profile, यहाँ पर अपनी खुद की एक सेलिंग प्रोफाइल बनानी है, जो कि बहुत लोगों को नहीं आती है बनानी। इसी वजह से इस वेबसाइट पर किसी को काम नहीं मिलता। ठीक है, मोस्टली उन लोगों को जो प्रोफाइल ही क्रिएट नहीं करते। ठीक है, क्योंकि अब सपोज कीजिए कोई भी इंसान आपके पास आ रहा है, ठीक है, सपोज आप एक दुकानदार हैं, तो वो आपकी दुकान पे कब आएंगे, जब आप उनको बताएंगे कि मैं डेटा एंट्री का काम करता हूँ, आप वहाँ पर पोस्टर वगैरह लगाएंगे तभी तो वो आपके पास आएगा। तो इसी तरीके से ये काम होता है। तो सबसे पहले हमें अपनी प्रोफाइल को क्रिएट करना है, उनको बताना है कि हम डेटा एंट्री का वर्क करते हैं। तो सिंपली हमें क्या करना है, कंप्लीट your seller profile पर हम सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, गिग सेलेक्ट करनी है। तो और साथ में सेलर प्रोफाइल क्रिएट करनी है, तो हम इस पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और फटाफट से इस तरीके से हम कंटिन्यू कंटिन्यू पर क्लिक करते जाएंगे, क्योंकि हमें बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। यहाँ पर हम फटाफट से अब यहाँ पर सबसे पहला काम करेंगे फुल नेम, डिस्प्ले नेम यहाँ पर हम सबसे पहले देंगे। तो मैं अपना यहाँ पर फुल नेम डाल देता हूँ फटाफट से और यहाँ पर मैं आपको फिर दिखाता हूँ अगला नेक्स्ट काम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइज, यहाँ पर मैंने अपना फुल नेम लिख दिया है अक्षय सिंह, और यहाँ पर डिस्प्ले नेम यानी कि आपकी जो शॉप है ऑनलाइन शॉप, उस पर जो आपका नाम रहेगा वो कुछ इस तरीके से रहेगा। तो मैंने अपना ही नाम यहाँ पर दिया है अक्षय सिंह। तो यहाँ पर आप अपनी प्रोफाइल पिक्चर लगा लेना। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन देना है बढ़िया सा। यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन लिखने के लिए अपने चैट जीपीटी की मदद ले सकते हैं। तो आप as a data entry work करेंगे तो आपको यहाँ पर बताना है hi I am a data entry expert, और यहाँ पर आपको उसके बारे में लिख देना है। तो अगर जिसको लिखना नहीं आता वो चैट जीपीटी की मदद यहाँ पर ले सकता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, डेटा एंट्री से रिलेटेड आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लेना है। तो डेटा एंट्री आपको यहाँ पर लिखना है और डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आपको टाइप करके एंटर कर देना है। अब आपको ये चैट जीपीटी लिख के दे देगा आपका ओवरव्यू के। अब आपको यहाँ पर क्या करना है मैं बताता हूँ। तो इसको लिखने देते हैं अभी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेटा एंट्री डिस्क्रिप्शन इन्होंने यहाँ पर लिख दिया है। तो यहाँ पर हम इसको सिंपली कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद आपको सिंपली इसको क्या करना है, इसको इस तरीके से कॉपी करने के बाद आपको वापस से आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद आपको इसको सिंपली पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर काम करना है। और एक चीज़ यहाँ पर मैं बता दूं, देखिए मेरी जो प्रोफाइल है यहाँ पर इन्होंने रिमूव कर दी है, यानी कि ये प्रोफाइल यहाँ पर नहीं चलेगी। तो अपनी एक बढ़िया सी यहाँ पर प्रोफाइल बना के यहाँ पर अपलोड करना है आपको अच्छे से, ठीक है। तो अभी मैं इसको बाद में चेंज कर लूँगा, अभी जो मेन चीज़ है वो बता देता हूँ। लैंग्वेजेस आप यहाँ पर अपनी सेलेक्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ पर इंग्लिश आती है तो मैं इंग्लिश यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा कुछ इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पर आपका लैंग्वेज क्या है इंग्लिश का, तो मैं कन्वर्सेशनल ही करना चाहता हूँ, ज़्यादा फ्लुएंसी नहीं है मेरी, बहुत अच्छी नहीं है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, कन्वर्सेशनल पे क्लिक करके इसको ऐड कर दूंगा। इस तरीके से आपको जो है ये सारी चीज़ें कर लेनी है और इसको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। पहला काम हमारा पर्सनल इन्फॉर्मेशन का यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब सेकंड काम आता है हमारा प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन का। अब ये बहुत अच्छे से आपको देख लेनी है। इसके लिए आपको क्या करना है, your occupation पे यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपका रहेगा डेटा एंट्री का वर्क, तो आपको डेटा पे सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर आप इस काम को कब से कर रहे हैं, कितना आपका यहाँ पर एक्सपीरियंस है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। देखिए कोई भी आपके पास आएगा काम कराने के लिए, अब वो एज ए फ्रेशर तो नहीं आएगा, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, किसी को नहीं पता चलता कि आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, इस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आप अपना दो से तीन साल या पाँच साल जो भी एक्सपीरियंस लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। इसको करने के बाद यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है डेटा एंट्री, क्योंकि डेटा एंट्री का काम आपको यहाँ पर आता है। डेटा प्रोसेसिंग का अगर आता है तो यहाँ पर आप इसको क्लिक कर सकते हैं। डेटा एनालिटिक का आता है तो यहाँ पर कोई भी तीन काम आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेने हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से यहाँ पर कर लेना। डेटा बेसिस आप यहाँ पर कर सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद अपनी स्किल्स यहाँ पर आपको मेंशन करनी है, तो यहाँ पर स्किल्स के लिए आपको क्या आता है, डेटा एंट्री का वर्क आता है, तो सिंपली आपको क्या करना है, डेटा एंट्री यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। जैसे आप डेटा एंट्री लिखेंगे यहाँ पर आपको शो हो जाएगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं data entry का काम आपका यहाँ पर आ गया। एक्सपीरियंस कितना है तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक्सपर्ट डालूंगा क्योंकि भाई मुझे काम चाहिए और मैं एक्सपर्ट हूँ, नहीं भी हूँ तो मैं अपनी चैट जी पी टी या फिर ऑनलाइन कोर्स के थ्रू यहाँ पर काम कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं इसको ऐड कर दूंगा। ऐड करने के बाद यहाँ पर एजुकेशन के बारे में आपसे पूछा जाएगा, जहाँ पर आप अपने कॉलेज के बारे में लिखेंगे। तो यहाँ पर मैं फटाफट से कॉलेज की डिटेल डाल देता हूँ। तो सबसे पहले आप अपना कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी का नेम यहाँ पर लिखेंगे, तो क्लिक करना। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी इंडिया सेलेक्ट कर लेनी है कंट्री। तो मैं यहाँ पर अभी फटाफट से इंडिया देख लेता हूँ कहाँ है, और ये मेरे को मिल गया। इसके बाद अपना कॉलेज और यूनिवर्सिटी नेम यहाँ पर डाल देना। फॉर एग्जाम्पल मैं अपना यहाँ पर ऐसे डाल देता हूँ अभी आ, गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी, ठीक है। इस तरीके से गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी आ चुका है मेरा। इस तरीके से यहाँ पर आपको भी कर लेना है। क्या कोर्स किया है आपने, मैंने बी एस सी की है फॉर एग्जांपल। इस तरीके से आप भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर मैं पी सी एम इस पर क्लिक कर देता हूँ और कौन से ईयर में आपने की थी तो मैं यहाँ पर अभी इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पे मैं लिख रहा हूँ, आप अपना सही लिखना है, यहाँ पे कुछ भी मत डाल देना ऐसी, ओके। इसको करने के बाद मैं ऐड कर दूंगा। ऐड करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरा ऐड हो चुका है। सर्टिफिकेशन कोर्स अगर आपने किया है data entry का तो वो सर्टिफिकेट के नाम यहाँ पर आप डाल सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कहाँ से किया है उस इंस्टीट्यूट का नाम आ जाएगा, कौन से ईयर में किया है वो आ जाएगा, ठीक है। तो मैं इसको एज ऑप्शनल छोड़ता हूँ, मैंने नहीं किया तो मैं इसको छोड़ दूंगा। उसके बाद पर्सनल वेबसाइट अगर आपकी है तो वो यहाँ पर आपको डाल देनी है, जैसे कि आपने कोई भी काम किया हो। फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, जैसे कि ये एक मेरा काम है, ठीक है। तो मैं इस तरीके का काम करता हूँ और इससे रिलेटेड मैं बहुत सारी फोटोज़ या फिर अपना एक्सेल के वर्क को क्या करूँगा, गूगल ड्राइव में सेव कर लूँगा। उस गूगल ड्राइव की लिंक आपको क्या कर लेनी है, सिंपल यहाँ पर पेस्ट कर देनी है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद जो भी आपकी प्रोफाइल चेक करेगा वो आपके काम को देखेगा कि ये data entry का वर्क कैसा करता है, कि मैं इससे काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो आपकी प्रोफाइल चेक करेगा इस लिंक के थ्रू और आपके पास उतना ही ज़्यादा काम यहाँ पर आएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये पर्सनल वेबसाइट या फिर अपना पर्सनल पोर्टफोलियो यहाँ पर आपको गूगल ड्राइव के थ्रू लिंक यहाँ पर कर देनी है पेस्ट, ठीक है। तो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि मेरा खुद का एक पोर्टफोलियो यहाँ पर मैंने बनाया है। तो ऐसा इस तरीके से यहाँ पर जैसे मेरा data entry का वर्क होता है, मैं ऐसा करता हूँ तो आपको देखने को मिल जाएगा, ये पी डी एफ फॉर्म में है। तो मैं क्या करूँगा, इसको गूगल ड्राइव में मतलब कि सेव कर लूँगा और उसकी लिंक को मैं कॉपी करूँगा। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर आके इसको पेस्ट कर दूंगा इसकी लिंक को, ठीक है। तो गूगल ड्राइव के थ्रू आप यहाँ पर इनको अपने काम को दिखा सकते हैं और उसको सेव कर सकते हैं कंटिन्यू पर करके। तो मैं अभी यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा। इस तरीके से ईमेल मेरा वेरीफाइड है, फ़ोन नंबर नहीं है, अभी मैं फ़ोन नंबर यहाँ पर नहीं डालूंगा, बाद में डालूंगा, लेकिन आपको डालना है। फ़ोन नंबर वेरीफाई करना है अपना और ईमेल ऑलरेडी आपका हो ही जाएगा अगर आप गूगल से यहाँ पर लॉगिन करते हैं तो, ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, continue and create your first gig पे क्लिक करना है, जहां पर अब मैं आपको यहां पर सारी चीज डिटेल में बताऊंगा। Please complete the following step, confirm your phone number, provide your certification, add your personal website, edit information पे आप जाएंगे और यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है, अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करना है। तो यहाँ पर मैं फटाफट से कर देता हूँ।
सो गाइज इतना करने के बाद आपको क्या करना है, continue and create your first gig पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको ये सिक्स स्टेप फिनिश करना है जिसके बारे में मैं अब आपको बताने वाला हूँ, तो इसको अच्छे से यहाँ पर देख लेना। तो यहाँ पर आपका जो सबसे पहला काम है वो है गिग का टाइटल डालना, ठीक है। इस तरीके से आपको गिग टाइटल डाल देना है, गिग की कैटेगरी डाल देनी है, डेटा, data entry work. उसके बाद यहाँ पर आपको सर्विस टाइप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है, डेटा टाइपिंग। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने कीवर्ड डालने हैं, data entry, data collection, data entry work, data entry work fast. तो जो भी कीवर्ड ऐसे डालेगा आपकी प्रोफाइल सबसे पहले आ जाएगी। पहले आने से ये होता है फ़ायदा कि आपको सबसे पहले यहाँ पर काम भी मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा काम भी मिलेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, अब यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये कह रहा है tag list can not be tag with more than three. तो यहाँ पर हमने चार टैग डाले हैं, बल्कि यहाँ पर मुझे डालने थे थ्री। तो मैं क्या करूँगा, एक कलेक्शन का यहाँ पर इसको कट कर दूंगा। अब यहाँ पर ये सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अभी आपको करके दिखा देता हूँ। Tag list can not contain tag with more than three words. तो यहाँ पर तीन वर्ड से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, इन्होंने ये बोला है यहाँ पर। तो उसके लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको काट दूंगा इस तरीके से और इसको सेव कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने दो डाल दिए, दो ही काफ़ी हैं। इस तरीके से आपका ये सेकंड स्टेप आ चुका है प्राइसिंग। यहाँ पर आप अपने पैकेज की प्राइसिंग बताएंगे कि आप डेटा एंट्री का वर्क कितने रुपए में करते हैं, कितने घंटे काम करके, वो सब चीज़ यहाँ पर बतानी है। तो यहाँ पर आपके तीन पैकेज होंगे जहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट काम के होंगे। तो बेसिक होगा, स्टैंडर्ड होगा और प्रीमियम होगा। तो जितना बेसिक होगा उतना सस्ता होगा, जितना स्टैंडर्ड उतना मीडियम होगा, और जितना प्रीमियम होगा उतना ज़्यादा आप उसका प्राइस रख सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से रखने हैं। उसके साथ अगर आप उसमें सर्विस भी ऐड कराना चाहते हैं, जैसे कि कोई कहता है कि सर इसमें जो है थोड़ा सा चेंजेस ला दीजिए, तो चेंज करने के भी आपको यहाँ पर पैसे मांगने हैं कि अगर आप इसमें कुछ भी चेंजेस करवाते हैं तो मैं इतना चार्ज यहाँ पर लूँगा इतने घंटे के, ठीक है। इस तरीके से अगर आप फास्ट डिलीवरी चाहते हैं, जल्दी काम चाहते हैं, तो मैं इतने डॉलर एक्स्ट्रा लूँगा आपसे, ठीक है। जैसे पाँच से दस डॉलर मैं एक्स्ट्रा लूँगा काम करने के, जल्दी डिलीवर करने के, तो वो गिग यहाँ पर डलती है। गिग का मीन्स ही ये होता है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आपको यहाँ पर पैकेज के नेम रखने हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं इसको ऐसे डाल देता हूँ जैसे कि हमारा गोल्ड, सिल्वर और डायमंड होता है, तो मैं इसको यहाँ पर गोल्ड लिख देता, यहाँ सिल्वर लिख देता हूँ। ये मेरा सिल्वर पैकेज है जो कि सबसे सस्ता है, ठीक है। और इसको यहाँ पर मैं गोल्ड डाल देता हूँ, जी ओ एल डी गोल्ड, और यहाँ पर मैं इसको डायमंड, ठीक है। ये दो तीन पैकेज मेरे यहाँ पर हो गए हैं रेडी, ओके। इसके बाद यहाँ पर डिस्क्राइब करना है जो भी आप ऑफर कर रहे हैं data entry job, तो यहाँ पर मैं डेटा एंट्री डाल दूंगा, data entry work. अब मैं फटाफट से टाइम वेस्ट ना हो तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर भी data entry वर्क, ठीक है। अब यहाँ पर डिलीवर टाइम लिखना है, कितने देर में आप कर देंगे, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है इसमें कम से कम भी ना तो दो दिन लूँगा, आ, कम से कम दो दिन लूँगा, ठीक है। दो दिन ना तो कम से कम एक दिन तो लेना ही है। तो मैं तो ये कहूँगा एक दिन के लिए आप अगर काम कर रहे हैं तो एक ही दिन ले। इसमें यहाँ पर आपको क्या करना है, स्टैंडर्ड टाइम है, इसमें भी एक दिन तो आप एक एक ही ले तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। बाकी यहाँ पर अगर आप प्रीमियम यानी प्रीमियम में ज़्यादा काम करना पड़ता है तो आप इसमें दो दिन ले सकते हैं, ओके। इतना करने के बाद यहाँ पर आपको वर्किंग ऑफ आवर्स बताने हैं, आप जो है कितने घंटे काम करेंगे, तो यहाँ पर एक दो तीन इस हिसाब से यहाँ पर आपको लिख देना है। तो मैं यहाँ पर इसको, इसमें तो एक ही करना पड़ेगा, आप इन दोनों में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर तीन घंटे लेना चाहते हैं और इस वाले में आप जो है कम से कम ना तो इसमें भी आप जो है वन डे ही रखिए तो ज़्यादा फ़ायदा रहेगा, क्योंकि एक दिन में प्रीमियम की पेमेंट बहुत अच्छी आती है। आप यहाँ पर ज़्यादा घंटे ले सकते हैं कि मैं भाई सात घंटे या फिर पाँच घंटे में काम करके दे सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर फॉर एग्जांपल फोर आवर्स लिख देता हूँ कि चार घंटे में मैं आपका एक प्रीमियम काम करके दे दूंगा, ठीक है, कम से कम टाइम में। रिवीजन यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि आपसे कोई भी रिवीजन वर्क कराते हैं, यानी कि अगर आप एक बार रिवीजन कराते हैं यानी कि चेक कराते हैं डेटा को, तो उसके लिए आपकी इतनी इतनी पेमेंट होगी। तो यहाँ पर एक रिवीजन पे आप जो है यहाँ पर लिख सकते हैं फाइव डॉलर मैं एक्स्ट्रा लूँगा, ठीक है, अगर आप बार बार काम चेक करवाते हो तो। अगर दो तीन बार करवाते हैं तो यहाँ पर आपको दस डॉलर लिख देने हैं इस तरीके से। अगर आपको ज़्यादा रिवीजन करवाता है कोई चार या पाँच, तो आप यहाँ पर अपने पच्चीस डॉलर लिख देना, ठीक है, इस तरीके से, ओके। अगर आप न्यू है, बिगनर है तो थोड़े कम रेट रखना, ठीक है, वरना ऐसा कोई भी नहीं आएगा। तो अपने हिसाब से यहाँ पर रेट आप लग रख सकते हैं, ठीक है। मैं वो चीज़ बता रहा हूँ। यहाँ पर ऐड एक्स्ट्रा सर्विस आप यहाँ पर क्या देना चाहते हैं, बेसिक, स्टैंडर्ड और प्रीमियम में आप यहाँ पर बता सकते हैं कि मैं एक्स्ट्रा चार्जेस इतने लूँगा अगर आप यहाँ पर आ, मतलब कोई भी एक्स्ट्रा सर्विस करवाते हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, जैसे कि मुझे आठ डॉलर में लूँगा, ठीक है, अगर आप इससे ज़्यादा कोई भी सर्विस एक्स्ट्रा कराते हैं एक घंटे के अंदर अंदर, ठीक है। इस तरीके से मैं अपने यहाँ पर सारे चार्जेस डाल दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ फटाफट से। इसी तरीके से आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है, तीस डॉलर में इसके तीन घंटे अगर आप मुझसे कोई भी काम कराते हैं एडिशनल एक्स्ट्रा सर्विस में, यानी कि कोई कह देता है कि मेरा ये वाला पेज भी एक्स्ट्रा कर दो, तो उसके लिए एक्स्ट्रा चार्जेस ये हो जाते हैं, ठीक है। एक्स्ट्रा फास्ट डिलीवरी के लिए आपको यहाँ पर जो है चार्ज बताने हैं, डिलीवरी कितने दिन में करोगे वो सब चीज़ें। तो एक दिन में अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका जो चार्जेस होंगे यहाँ पर हाई होंगे, जैसे कि यहाँ पर आप दस डॉलर लिख सकते हैं या फिर बीस डॉलर लिख सकते हैं, ठीक है। एक दिन के अंदर अगर आप दे रहे हैं, फास्ट डिलीवरी कर रहे हैं किसी भी उसकी, ठीक है। तो अगर आप बिगिनर हैं तो यहाँ पर आप जो है टेन डॉलर या फिर फाइव डॉलर लिख सकते हैं। बाकी जैसे जैसे आपको काम मिलेगा आप इसमें रेट अपने चेंज बाद में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसमें भी एक दिन में, और यहाँ पर स्टैंडर्ड वाले में हम यहाँ पर करते हैं एक ही दिन ही कर देते हैं तीनों में, ठीक है। यहाँ पर आप जो है दस डॉलर लेंगे और इसमें भी वन डे कर देते हैं, और यहाँ पर आप ले लेंगे ट्वेंटी डॉलर्स प्रीमियम में। ओके, इस तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसको करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली इस पर सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने कहाँ कहाँ गलती की है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया please adjust the package price so that between, तो बीस डॉलर हमारा कम से कम होना चाहिए। तो ये आपके लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पर कम से कम मिनिमम बीस डॉलर आप यहाँ पर लीजिए। तो इसका भी मैं प्राइस अभी मैं हाई करूँगा और इसका यहाँ पर मैं कर दूंगा फोर्टी फाइव डॉलर, ठीक है। तो बीस डॉलर तो आपका यहाँ पर जो है मिनिमम अमाउंट रहेगा ही रहेगा कि आपके पास बीस डॉलर तो आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो बीस डॉलर के हिसाब से हम यहाँ पर काम करके चलेंगे। इस पर भी हम यहाँ पर डाल देंगे इस तरीके से पंद्रह डॉलर। और यहाँ पर हमारा आया बेसिक डिटेल। तो कितने दिन का यहाँ पर इन्होंने बताया, आप एक बार चेक करें। Packing extra duration must be shorter than the gigs delivery. तो यहाँ पर जो है मैं इसको सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। तो आप अपने टाइम के हिसाब से यहाँ पर जो है इसमें चेकआउट कर सकते हैं। बाकी एडिशनल रिवीजन आप यहाँ पर डाल सकते हैं, अगर ज़्यादा रिवीजन ये कराते हैं उसके बारे में यहाँ कर सकते हैं। तो मैं इनको अभी नहीं छेड़ता, बस इतना ही रहने देता हूँ इस तरीके से। बाकी अभी चेक कर लेते हैं। तो आपको भी इसी तरीके से यहाँ पर गिग सेव कर लेनी है। अब यहाँ पर डिस्क्रिप्शन डालना है आपको अपने data entry से रिलेटेड। यहाँ पर अब मैं आपको समझाता हूँ आपको क्या करना है। चैट जीपीटी की हेल्प लेनी है डिस्क्रिप्शन के लिए। तो आपको क्या करना है, सिंपल अपने चैट जीपीटी को ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन यहाँ पर लिख देना है बढ़िया सा। अब यहाँ पर उसको करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ पर मैंने अभी डाला था data entry के बारे में ओवरव्यू। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं data entry जैसी आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन डालेंगे, मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ, ठीक है, ताकि आपके समझ में बहुत अच्छे से आ जाए, कोई भी गलती आपसे ना हो। तो यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करूँगा, एंटर मार दूंगा इस तरीके से। अब ये data entry से रिलेटेड मुझे सारी चीज़ लिख के दे देगा। आप यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलरेडी यहाँ पर इसने सारी चीज़ लिख के दे दिया। मैं इसकी को कॉपी कर लेता हूँ कि मुझे data entry से रिलेटेड ये सब चीज़ें आती हैं, और मैं इसको सिंपली कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर आने के बाद इसको सिंपल पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब ये मेरा हो गया डिस्क्रिप्शन। कोई भी मेरी गिग को देखेगा तो वो मेरा डिस्क्रिप्शन पढ़ेगा। data entry स्पेशलिस्ट हूँ और डेडिकेटेड data entry स्पेशलिस्ट का काम करता हूँ पिछले, यहाँ पर मैं अब इसको एडिट करूँगा, हाँ पिछले पाँच साल से मैं यहाँ पर काम कर रहा हूँ, ठीक है। एक बार मैं इसको दिखा देता हूँ दोबारा से यहाँ पर इसको, ठीक है। मैं पिछले पाँच साल से यहाँ पर काम कर रहा हूँ, तो मैं इसको फाइव यहाँ पर डाल देता हूँ with five years of experience. इतना करने के बाद मैं क्या करूँगा, अब इसको अच्छे चेक कर लूँगा कहीं कोई गलती तो नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ये मैंने कॉपी पेस्ट किया है। इस तरीके से आपको यहाँ पर कर लेना है। और इसको करने के बाद आपको अब क्या करना है, इसको सिंपली सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इतना करने के बाद अब यहाँ पर रिक्वायरमेंट्स के बारे में बात की जा रही है। तो यहाँ पर आपसे ये क्वेश्चंस के लिए इन्होंने पूछा, यानी कि अगर किसी के दिमाग में किसी भी तरीके के क्वेश्चंस आ रहे हैं कि भाई आपने क्या किया है, इस तरीके से क्लाइंट्स के दिमाग में क्वेश्चन होते हैं, तो यहाँ पर आपको एज ए एग्जाम्पल डाल देना है। तो आपको क्या करना है, फाइवर क्वेश्चन को इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद चैट जीपीटी पे जाना है, यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। जैसे मैंने अभी यहाँ पर पेस्ट कर दिया था। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं कि भाई जैसे कि आप सर्विस में क्या क्या ऑफर करते हैं। तो इस तरीके से मैं इसको कॉपी कर लूंगा।
इसको इस तरीके से करने के बाद आपको वापस से आ जाना है और यहाँ पर क्लिक करके इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर जो है इसको इस तरीके से यहाँ पर फ्री टेक्स्ट पर क्लिक करना है और ऐड पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा फ्री टेक्स्ट। और ये दो क्वेश्चन मैंने यहाँ पर इनसे पूछे थे, what is your industry and what service do you, ठीक है। इस तरीके से ये हमसे क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो मैं इसको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पर जो मेरी गिग है वो यहाँ पर सेव हो चुकी है। इसको करने के बाद अब यहाँ पर ये मुझसे पूछ रहे हैं इमेजेस के बारे में। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर अब आप data entry का काम कर रहे हैं तो आप data entry से रिलेटेड अपने एक इमेज बना लेना जहाँ पर आपकी फोटो हो उसके अंदर और data entry का वर्क दिखा रखा हो आपने। जैसे मैं अपने थंबनेल बनाता हूँ, ठीक है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर एक थंबनेल रेडी करना है और अपना यहाँ पर सेट कर लेना है, ठीक है। तो अभी मैं इसको कैंसिल करता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास आ चुका है data entry से रिलेटेड यहाँ पर सारी चीज़ें। तो मैं इसको क्या करूँगा, ब्राउज पे जाऊँगा इस तरीके से। आपका कोई भी data entry से रिलेटेड वर्क हो, फॉर एग्जांपल मेरा ये वाला है, मैं इसको क्लिक करके यहाँ पर ओपन पे क्लिक कर देता हूँ। आप देख सकते हैं मेरा data entry से रिलेटेड जो भी इस थंबनेल को देखेगा वो क्लिक करके मेरी प्रोफाइल जरूर चेक करेगा। तो तीन प्रोफाइल आप यहाँ पर अपनी लगा लेना, ओके, ठीक है। तो जैसे मैंने इसमें किया है इसी तरीके से आपको अलग अलग यहाँ पर जो है अपनी प्रोफाइल लगा लेना, जिसकी विड्थ होनी चाहिए सात सौ बारह से लेके चार सौ तीस हाइट उसकी होनी चाहिए थंबनेल की। ऐसा कर लेना। इतना करने के बाद आपको वीडियो वन ओनली पे क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई भी बायर है, ठीक है, आपको उसकी ये वीडियो मिल जाएगी। आप उसमें बता देना कि मैं इतने इतने काम को इस इस तरीके से करना हूँ। कोई भी मतलब जो भी आपका प्रोजेक्ट है ना, आप इस वीडियो को मतलब बना के यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं ताकि बायर जो भी है उसको ईजी हो जाए समझने में आपके काम को देखकर, ठीक है। इतना करने के बाद यहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं, कोई भी पी डी एफ फॉर्म में हुआ, जैसे मेरे पास एक पी डी एफ फॉर्म है यहाँ पर, मैं इसको अपलोड कर दूंगा इस तरीके से, ठीक है। data entry का ये पी डी एफ मैंने यहाँ पर अपलोड कर दिया, सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर दूंगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आप देखना मेरी गिग जो है ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। अब यहाँ पर are you a U S person, तो मैं सिंपली नो कर दूंगा, मैं यू एस का पर्सन नहीं हूँ, तो मैं इसको सेव कर दूंगा, ठीक है। ये फॉर्म मेरा यहाँ पर फिल हो चुका है। और इतना करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं you are completed, check you are now, ठीक है। तो मेरा यहाँ पर काम हो गया है। बिजनेस प्रोफाइल यहाँ पर वेरीफाई करनी है तो मैं इसको वेरीफाई कर लूँगा। तो यहाँ पर outside my primary job और a profession as my primary job और प्रोफेशन, तो यहाँ पर जो है मैं इसको अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लूँगा जैसा भी आप यहाँ पर चाहें, ठीक है। तो यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा इस तरीके से और यहाँ पर आपको भी ऐसी सिलेक्ट कर लेना है और क्लोज पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर करने के बाद आपको अपना टैक्स, यहाँ पर इंडिया का जो टैक्स पर्पस है वो यहाँ पर भर देना है। तो फुल नेम आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना इंडिया कंट्री डाल देना है, अपना स्टेट डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर मैं अब आपको करके दिखा देता हूँ। और are you citizen resident of India, तो येस कर देना है, ठीक है, इस तरीके से। और जी एस टी वगैरह यहाँ पर आपको येस कर देना है अगर आपके पास जी एस टी वाला नंबर है, अगर जिनके पास नहीं है तो नो कर देना, वो पैन कार्ड अपना नंबर यहाँ पर डाल देना, ठीक है। इतना करने के बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर अभी आपको करके दिखा देता हूँ, तो मैं अपना फटाफट से डाल देता हूँ।
ठीक है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको सेव चेंजेस पर क्लिक कर लेना। बाकी what is your T C S under G S T tax category, ये मैंडेटरी है, यानी कि you pay one percent T C S under G S T करना चाहते हैं एक्सपोर्ट में one percent T C S under G S T services buyer outside of India, तो वो इस हिसाब से यहाँ पर इन्होंने रखा हुआ है। You don't pay T C S, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपली इनमें से दो को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है, इसमें से या इसमें से, आप अपने हिसाब से देख लेना। यहाँ पर एक परसेंट अगर आप देना चाहते हैं टैक्स वगैरह तो आप दे सकते हैं। तो मैं टैक्सेबल करके इसको सेव एंड चेंजेस पे क्लिक कर लूंगा। मेरी प्रोफाइल जो है यहाँ पर सक्सेसफुली सेव हो चुकी है। इतना करने के बाद मैं इसको वेरीफाई now पे क्लिक कर दूंगा। करने के बाद यहाँ पर मुझे क्या करना है, अपना नंबर वेरीफाई करना है। सो गाइस, जैसे कि भी आप देख सकते हैं प्रोफाइल कंप्लीट होने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्टिंग है बीस डॉलर से मैं यहाँ पर अब अपना काम करना शुरू कर सकता हूँ। यहाँ पर मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया है प्रोफाइल को किस तरीके से आपको बनाना है और यहाँ पर आपको किस तरीके से चेक करना है बता देता हूँ। आप एप्लीकेशन इसकी डाउनलोड कर लेना, फाइबर की प्ले स्टोर से ईजिली मिल जाएगी। वहाँ पे जाके आप अपना जो है चेक कर सकते हैं, मैसेज तो नहीं आया किसी का, कोई कस्टमर तो नहीं है जिसका काम करना है data entry का, तो आप जो है अपना नोटिफिकेशन इनेबल कर सकते हैं ताकि आपको टाइम टू टाइम चीज़ों का पता चलता रहे, ठीक है। इसी तरीके से आप अपनी typing job की गिग बना सकते हैं, थंबनेल की गिग बना सकते हैं, तो बहुत सारे काम की यहाँ पर आप अपनी दुकान खोल सकते हैं और यहाँ पर बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर जो है आपका काम रहेगा और यहाँ पर आप बहुत अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी प्रोफाइल मैंने यहाँ पर अपनी बना के एकदम अच्छे से रेडी की है और यहाँ पर मेरे पास काम आएगा तो मैं डेफिनेटली करके दूंगा, ठीक है। गिग एक्टिवेट कर सकते हैं आप यहाँ पर जो है यहाँ पर, ठीक है। इस तरीके से सारा काम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और बहुत अच्छी जॉब है। अब यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको कि नोटिफिकेशन के बारे में कैसे पता चलेगा। कोई भी अगर आपका काम देखता है तो नोटिफिकेशन पे आना और यहाँ पर आपको उस काम के जो भी कस्टमर होंगे करवाने के लिए data entry के, वो यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। अब जिन लोगों को इंग्लिश नहीं आती वो क्या करें, कस्टमर से कैसे बात करें जो भी इंग्लिश में बात करेगा, तो गूगल ट्रांसलेटर का यूज़ करना। सिंपली आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पर लिखना G double O G Google translate, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है गूगल ट्रांसलेट पे आ जाना है और यहाँ पर कोई भी आपसे पूछता है कि how are you, for example मैं बता रहा हूँ, ठीक है, तो how are you इस तरीके से, और ये क्वेश्चन मार्क में दे देता हूँ। तो आपको क्या करना है, इसको हिंदी यहाँ पर, ठीक है, आपको पता चल जाएगा कि सामने वाला बंदा क्या बोल रहा है, आप कैसे हो, तो आप उसको रिप्लाई कैसे देंगे, ठीक है। इसको अपोजिट यहाँ पर आपको लिखना है, मैं, जैसा आप व्हाट्सएप पे चैट करते हो नॉर्मली, मैं बढ़िया हूँ, ठीक है, इस तरीके से। तो मैं इसको क्या करूँगा, इंग्लिश में चेंज कर दूंगा। फिर यहाँ पर आता हूँ मैं और इंग्लिश टाइप कर देता हूँ इस तरीके से, I am blessed, इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको जो है बात कर लेनी है अपने क्लाइंट के साथ और यहाँ पर जो है आप बता सकते हैं उन्हें कि मैं data entry का वर्क करता हूँ, इतनी दिन में आपको करके दे दूंगा, इतने घंटे में करके दे दूंगा, इसका ये चार्जेस है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ बैंक अकाउंट के बारे में।
तो सिंपली यहाँ पर आपको क्या करना है, इस पर जाना है और यहाँ पर जाने के बाद बिलिंग एंड पेमेंट पे यहाँ पर क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं बिलिंग इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको पूरा का पूरा यहाँ पर जो है आपको फिल कर लेना है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर अभी किया हुआ है तो आप भी इसको अच्छे से फिल कर लेना, ठीक है। अपना पोस्टल कोड वगैरह सब डाल देना, पोस्टल कोड जिस सिटी में आप रहते हैं वो सब चीज़ें यहाँ पर आ जाती है, और इसको सेव कर लेना, ठीक है, इस पर क्लिक करके। ओके, इतना करने के बाद यहाँ पर आप जो है अपना अवेलेबल बिजनेस यहाँ पर जो है करना चाहे तो कर सकते हैं, बट मैं यही कहूँगा इसको मत ही छेड़ना, क्योंकि यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि जो भी आपको ऑर्डर दे रहा है उसका बैलेंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और ये क्रेडिट आपके पेमेंट में मतलब किस तरीके से होगा, तो पेपैल अकाउंट मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है अपना, आप अपना इसी तरीके से पेपैल अकाउंट लगा सकते हैं। बाकी और भी डिफरेंट डिफरेंट मेथड है यानी मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ पेपैल का ही आपका बैंक अकाउंट चलेगा। जिसको नहीं पता पेपैल अकाउंट कैसे बनाते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आपको बता दूंगा Instagram पे, और मुझे फॉलो कर लेना Instagram पे याद से, ठीक है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने ऑलरेडी सेलेक्ट किया हुआ है, यहाँ पर पेपैल आया हुआ है मेरा, ठीक है। तो ये पेमेंट का बहुत ही सिंपल सा मेथड है इसका। इस तरीके से आप यहाँ पर अर्निंग कर सकते हैं। अगर गाइज आपके कोई भी डाउट है किसी भी तरीके का, आप मुझसे शेयर कर सकते हैं, और यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे data entry से रिलेटेड काम देखने को मिल जाते हैं। सो गाइज I hope के गाइज ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलूंगा आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो में। सभी के लिए बाय गाइज, टेक केयर, जय हिंद।